hello dosto, मेरा नाम है आशीष साहू और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे किसी भी system app को डिलीट कर कर उसके किसी और app, किसी भी app को system app बना सके। देखिए, इसकी ज़रूरत क्या पड़ती है, जब भी हम कोई भी रोम को इंस्टॉल करते हैं तो उसमें ऐसे बहुत से app होते हैं जो हमें पसंद नहीं होते या हम उनकी जगह किसी और app को डालना चाहते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको वही बताऊंगा। बस आपको दो चीज़ें चाहिए उसके लिए। आपका फ़ोन रूट होना चाहिए, ये मतलब कंडीशन तो होनी चाहिए, और दूसरी बात आपके में रूट एक्सप्लोरर इंस्टॉल होना चाहिए। आप रूट कर कर रूट एक्सप्लोरर को किसी भी साइट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। आप देखिए, जब रूट एक्सप्लोरर के इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद आपको करना क्या है, सबसे पहले आप रूट एक्सप्लोरर के अंदर जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर ऊपर लिखा होगा इस जगह पर रूट, तो वहाँ पर आप नीचे जाइए, आपको मिलेगा यहाँ पर system. यह है system. System के अंदर आप जाएंगे तो आपको दो चीज़ें देखने को मिलेंगी, एक ये app है और इसके नीचे एक मिलेगा ये system app, प्राइवेट ऐप्स। तो जो प्राइवेट ऐप्स है ये एक तरफ से सिस्टम्स के app हैं, और ये जो app हैं मतलब कि इसमें यह कि आप अगर इनसे छेड़खानी करेंगे तो आपके रोम में कोई दिक्कत नहीं जाएगी, लेकिन आप अगर इससे करते हैं तो हो सकता है, चांसेस हैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कि आपकी रोम भी करप्ट हो सकती है या कुछ और बड़ा हो सकता है। तो जैसे कि देखिए, मुझे ये मैसेजिंग का app है इसमें, वो मुझे पसंद नहीं है, ये साइनोजन मोड वाला। इसकी जगह मैं गूगल का स्टॉक मैसेजिंग app डालना चाहता हूँ, ये वाला। तो आपको दोस्तों करना क्या पड़ेगा, पहले आप ये कंफर्म कर लेना कि जो मैसेजिंग की स्पेलिंग यहाँ पर है और app के अंदर जो मैसेजिंग की स्पेलिंग है वो दोनों सेम होनी चाहिए। उसके बाद जैसे कि मान लीजिए आप इसको डिलीट कर देते हैं, उसके बाद आप जिस system को भी system app बनाना चाहते हैं उसको भी किसी फोल्डर के अंदर रख लीजिए ऐसे, उस app का नाम भी मैसेजिंग कर कर और उस फोल्डर का नाम भी मैसेजिंग रख दें, और उसके बाद उस मैसेज उस पूरे के पूरे फोल्डर को कॉपी कर दें इसके अंदर, ऐप्स के अंदर, जहाँ से आपने उस मैसेजिंग app को डिलीट कर दिया था। ये नया मैसेजिंग app है, तो आप इसको कॉपी कर दीजिए। देखिए दोस्तों, ये कॉपी हो चुका है। अब आपको करना क्या है, बस आपको रीबूट करना है। रीबूट कर देंगे तो ये जो app है ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल होकर आपका system app बन जाएगा। धन्यवाद।